सो फाइनली गाइस, आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप लोग अगर किसी भी व्यक्ति को कॉल करते हैं तो कई बार होता क्या है कि आपके फ़ोन में कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन भी नहीं आता है। लेकिन आज की इस वीडियो में आपको हम बताएंगे बेस्ट कॉल रिकॉर्डिंग के एप्लीकेशन को, और आपको बताएंगे कि आप इस एप्लीकेशन से कॉल रिकॉर्डिंग भी करेंगे लेकिन फिर भी आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन भी शो नहीं होगा कि आप कॉल रिकॉर्डिंग किसी की कर रहे हैं। तो आपको किस तरीके से ये सारी सेटिंग को फॉलो करना है, आइए जानते हैं। अब देखिए, यहाँ पर आपको कुछ सेटिंग फॉलो करने से पहले वीडियो को लाइक करना होगा, चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। उसके पहले आपको आना है अपने मोबाइल की सेटिंग में। मोबाइल की सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है हमारे पास सैमसंग का फ़ोन। अभी आपको करना क्या है, थोड़ा सा नीचे आना है और नीचे आने के बाद आप देख पाइएगा ऐप्स के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे आप ऐप्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप देख पाएंगे आपको यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देने वाले हैं। तो यहाँ पर आपको वह एप्लीकेशन सेलेक्ट करनी है जो एप्लीकेशन मैं आपको बताने वाला हूँ। जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए यहाँ पर मान लीजिए हमारी ये एप्लीकेशन है, तो इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे और परमिशन में आके इन परमिशन को आप अलाउ कर दीजिए। सभी परमिशन को अलाउ करने के बाद आपको बैक करना है। अब मैं आपको बताता हूँ कि एप्लीकेशन कैसे डाउनलोड करना है। एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए आपको दो तरीके मिल जाते हैं। यहाँ पर सर्च कर सकते हैं Azad Kushwaha को, और कुशवाहा को सर्च करने के बाद यहाँ पर आपको लिखना है C U B E A C R। अब देखिए, इस एप्लीकेशन के कुछ फीचर हैं जो कि बहुत सारे लोगों को नहीं पता है, तो उसको फॉलो करना है। यहाँ पर 16,000 प्लस में लोग इस एप्लीकेशन को देख चुके हैं। आप यहाँ से एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा और या फिर आप प्ले स्टोर से भी कर सकते हैं। जैसे आप एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो आपको एप्लीकेशन कुछ इस प्रकार से दिखाई देने वाली है। यहाँ पर आपको नेक्स्ट करना है और यहाँ पर आपको जेन परमिशन पर जाना है और यहाँ पर अलाउ करना है, अलाउ करना है, अलाउ करना है, अलाउ करना है। फिर से आपको एक बार अलाउ कर देना है, ओके करना है और यहाँ पर अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद यहाँ पर देखेंगे नेक्स्ट करेंगे और यहाँ पर इस एप्लीकेशन के आपको कुछ खुफिया सेटिंग बताने वाला हूँ, वो सेटिंग आप बस फॉलो कर लीजिएगा। अभी देखिए get to access to premium, तो आपको यहाँ पर प्रीमियम फीचर नहीं चाहिए हमें, कोई बात नहीं, हम इसको क्लोज करेंगे। क्लोज करने के बाद यहाँ पर आपको देखिए इग्नोर करना है इसको या फिर मोर कर देना है, ठीक है। अब हम इग्नोर कर देते हैं और इग्नोर करने के बाद यहाँ पर आपको देखिए ये फिक्स का एरो दिख जाएगा, इसमें मोर के ऑप्शन पे क्लिक करिएगा और यहाँ पर आपको देख लीजिएगा, आपको यहाँ पर कुछ इसकी प्रॉब्लम बताई जाएंगी, कुछ सोल्यूशन भी बताए जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर आपको देखिए ये वाला जो ऑप्शन है वो आपके रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिल जाता है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो आपको यहाँ पर करना क्या है, थ्री लाइन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको देखिए प्रीमियम का ऑप्शन मिल जाता है। अगर आपको प्रीमियम वाला एप्लीकेशन चाहिए तो आपको बता देना है, हम आपको नीचे दे देंगे किसी दिन टेलीग्राम के ऊपर, ठीक है, अगर आप लोगों के ज़्यादा कमेंट आते हैं तो। अब देखिए यहाँ पर आप लोगों को करना क्या है, यहाँ पर देखिए रिकॉर्डिंग का ऑप्शन दिखता है, इसको ओपन करिए और ओपन करने के बाद यहाँ पर देखिए ये है ऑटो स्टार्ट रिकॉर्डिंग, इसको आप ऑफ, ऑफ रहेगा आपका, लेकिन आप इसको ऑन रखिएगा मेरे भाई, ठीक है। जैसे आप ऑन रखते हैं उसके बाद नेक्स्ट काम क्या करना है, आपको आना है अपने एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। अगर आपके पास सैमसंग का डिवाइस है, अदरवाइज कोई और डिवाइस है तो आप उसके अंदर कर सकते हैं। अगर आपके पास सैमसंग का डिवाइस है तो आपको यहाँ पर ऐप लॉक की ज़रूरत पड़ने वाली है, जो कि आपको ऐप लॉक कुछ इस प्रकार से एप्लीकेशन दिखाई देगी। यहाँ पर आपकी ये रही। इस एप्लीकेशन से आप एप्लीकेशन को लॉक कर सकते हैं और एप्लीकेशन को हाइड भी कर सकते हैं। अभी देखिए फ़िलहाल मेरे पास दूसरा फ़ोन है, यहाँ पर सैमसंग के फ़ोन के अंदर वो फीचर नहीं मिलता है, इस बात का ध्यान रखिएगा आप लोग, ठीक है। अभी देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ सेटिंग के ऊपर, और सेटिंग के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप आएंगे ऐप्स के अंदर। ये रहा हमारा ऐप्स, और ऐप्स के अंदर आने के बाद यहाँ पर आपको देखिए ऐप्स के कॉल दिखाई देंगे और यहाँ पर हिडन भी ऐप्स की हिडन सेटिंग भी दिखाई देंगी, ठीक है। लेकिन बहुत सारे डिवाइस के अंदर हिडन सेटिंग नहीं होती है, तो आपको करना क्या है, आपको सिंपली एप्लीकेशन को ओपन करके आपको लॉक लगा लेना है, ठीक है। एप्लीकेशन पर लॉक लगा लेंगे। लॉक लगाने के बाद आप लोग करेंगे क्या, उस एप्लीकेशन को कहीं भी हाइड कर देंगे। बहुत सारे डिवाइस में आप जो भी नई नई डिवाइस आ रहे हैं उनके अंदर वो सभी ऑप्शन मिल जाता है जिससे आप एप्लीकेशन को लॉक कर सकते हैं। तो इससे करेंगे। अब यहाँ पर देखिए मैं आपको कॉल करके दिखा देता हूँ। ये देखिए हम कॉल कर रहे हैं और यहाँ पर आपकी ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्ड होगी और यहाँ पर कोई भी सिंबल आपको दिखाई नहीं दे रहा है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कोई भी सिंबल आपको ऊपर नहीं दिखाई दे रहा है, कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है। इसको हम बैक करेंगे, काटेंगे और दोबारा से हम उसी एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद बैक करेंगे और यहाँ पर देखिए ओके करेंगे और यहाँ पर इग्नोर करेंगे। ये देखिए हमने कॉल करी थी अभी सात बज के तिरपन मिनट पर, जो कि यहाँ पर आ चुकी है, सुना देते हैं। ये देखिए क्योंकि यहाँ पर हमारे साथ कंपनी से बात कर रहे थे इसलिए हमने कॉल को म्यूट किया था। अब यहाँ पर अगर आप लोग किसी और व्यक्ति से बात करेंगे तो यहाँ पर आपकी कॉल रिकॉर्डिंग सुनाई भी देने वाली है। तो आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।